नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं हर रोज मोबाल और केम्पूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारे वीडियो से लेकर आता रहता हूँ अगर आप हमारे चैनल पर नए है पर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप लोग जानते हैं आप लोग को चलाना आता है तो उससे ही रिलेटेड ये एक एडवांस एक्सल के रूप में जो अप्लिकेशन आया है इसका नाम है मैं आपको यहां Google Play Store पर दिखा देता हूँ लियो एप आप यह देख पा रहे हैं दो लियो एप जो इंस्टॉल दिखा रहा है यहां पर आपको क्लिक करना है यहां पढ़ सकते हैं एक्सल बिजनेस नोट्वुक डिजिटल रजिस्टर एक तौर से आप इसको कह सकते हैं दोस्तों काफी अच्छा ही एप्लिकेशन है आप देख सकते हैं एक मिलियन से याद इसको डाउनलोड मिल गए है और 4.4 इसको रिव्यू रेटिंग दी गई है जो की काफी ज्यादा अच्छी होती है और हम इसको जो है बहुत ज्यादा अच्छा कह सकते हैं यह दोस्तों इसकी बाकी डिटेल्स आप देख सकते हैं और यह जो है यहाँ पर रिलीज हुआ है अठाइस एक्टूबर 2020 को अब दोस्तों इसको यूज कैसे करना है आप इस्टॉर करने के बाद ज चाहेंगे यहाँ पर अपर प्रोफाइल को कंप्रीट कर सकते हैं आप यहाँ पर नेम एंटर कर सकते हैं मोगाइल नंबर एंटर कर सकते हैं इसी के साथ जो है दोस्तों आप यहाँ पर प्रोफाइल को कंप्रीट कर लेंगे मैं आपको बताता हूं उपर देखिए लिखा यहां पर फाइल बना कर सकते हैं फोल्डर बना सकते हैं तो इसके साथ दोस्तों नीछ आप देख पा रहे हैं यहां पर टैंपलेट दिख रहे हैं अगर आपकी शॉब्च उप तर व Partners रेको डाइस कर सकते हैं तो अपके घर यह school है student है apartment है insurance agent मैं देखी दोस्तों शुरू में आपको दिखा देता हूं माली जी आपके घर पर किसी की शादी है और आपको वो सभी manage करना है तो आप wedding option पर जाएंगे wedding पर जाने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर आप manage कर सकते हैं guest की list बना सकते हैं यहां जैसी guest list पर क्लिक करेंगे देखी यहां पर नाम आ गये हैं इसी तरीके से आप यहां पर invite कर सकते हैं invite करने के साथ साथ दोस्तों आप यह option देख रहा है invitation send अगर invite invitation send हो गया है तो नमबर ऑफ प्यूपल इंविटेशन सेंड यह आप इस तरीक से यहां पर कर सकते हैं काफी अच्छा है दोस्तों आप एक्सपेंडिचर की लिस्ट बना सकते हैं यहां से आप जितनी भी आपके खर्चे हैं देखिए किस तारीक को कहां पर क्या दिया गया इसकी साथ दोस्तों डूलेंटो बना सकते हैं जो भी आपको काम करने हैं आपको शादी में जो फैंट मेंइन उरकना है बजट इसके हैं आपिसकी अगर्च आप यहां देख़ पाय रहे होंगी माली जी आपको का का काम चल रहा रहा है तो आप जाएंगे construction पर आप लेबर टाइम ड्रेकर पसक्ते हैं कैस्ट अवन चे कहते हैं आप उदार रस्टर बना सकते हैं construction material पाहा पहला है यह इस तरही किसे दोस्तों आप यहां पर जो अगर दोस्तो आप student है important topic है तो आप यहाँ पर देखिए topics बना सकते है topic का name homework बना सकते है expense अजिस्टर इसी के साथ हम कहा सकते है कि हम empty documents को भी बना सकते है यहाँ पर दोस्तो आप देख पा रहा है personal sales business property broker यह इतने सारे तरीके के यहां पर आपको यह मिल जाएंगे आपको अगर income register बनाना है तो आप यह income register पढ़ जाएंगे यहां पर देखिए आपकी कहां कहां से income होती है sources माली जी salary है rent है यह आपका amount है इसी तरीके से दोस्तों यहां नीचे total लिखा आ जाता है मैं यहां use this template पर click करके आपको दिखा दिता हूँ देखिए यह बिल्कुल blank हो गया है आप यहां पर जो भी use करेंगे यहां आप easily लिख सकते हैं आप तारीक लिख सकते हैं माली जी आज की तारीक है यहां पर आप source लिख सकते हैं source को आप select कर सकते हैं और इसी की साथ आप यहां amount लिख सकते हैं note बना सकते हैं और आप add कर सकते हैं एक बार add हो जाने के बाद दोस्तों आप यह log देख रहे होंगे यहां से आप इसको जो है log भी कर सकते हैं अब इस Excel में जो है आप कोई changes नहीं कर पाएंगे क्योंकि यए Excel यहां से log हो जाएगी तो दोस्तों यह income register आप यहां इसी की बना सकते हैं इसी की साथ आप देखिए income register यहां आपको देख रहा है आप यहां click करके इसको share कर सकते हैं template के लिख सेप कर सकते हैं rename कर सकते हैं duplicate बना सकते हैं कर सकते हैं और फाइल को यहां से डिलीट कर सकते हैं तो दोस्तों हमने आज इसको डिलीट कर दिया है आप टूडू लिस्ट से बना सकते हैं हर दिल की आप चाहते हैं कोई लिस्ट बनाना कुछ आपके कामों की लिस्ट है तो आप वो भी यहां पर जो है आसानी से बना सकते ह काफी अच्छा एप्लिकेशन है 100% यह सेक्यूर है इसको सेक्यूर बनाए गया है और आप यह जो देख सकते हैं आप यह देखिए आप 10 भाशाओं में इसको यूज कर सकते हैं इसी के साथ साथ से जादा टैंप्लेट आपको यह मिलेंगी आप अपनी खुद की टैंप्लेट जो है दोस्तों आप बना सकते हैं फोल्डर्स क्रिएट कर सकते हैं इसी के साथ साथ आप अपडेट कर सकते हैं आपके डेली और मंतली डेटा को आप सारे काम यह डेटा के जो है कर सकते हैं स्मार्ट फोन पर और आप इसका बैक अप भी रख सकते हैं दोस्तों और यह पू